नमस्ते बच्चों, आज हम हिंदी का पाठ सोलह बोलो और जानो यह पाठ पढ़ेंगे। इस पाठ में कुछ वस्तुओं के चित्र दिए हैं। पाठ में उनके हिंदी में नाम दिए हैं। पहले हम लोग देखेंगे छोटी सी प्रस्तावना। भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द है। ये देखने में भले छोटे लगते हैं, लेकिन असरदार होते हैं। एक कटु शब्द मित्र को शत्रु बना बना देता है। इसलिए इन्हें सोच समझकर इस्तेमाल करना चाहिए। इस पाठ में हमें कुछ शब्द जानने और बोलने को कहा है। प्रत्येक भाषा के अपने शब्द होते हैं। इन्हीं के माध्यम से हम अपने विचारों को वाणी देते हैं और कलम से लिखते हैं। कलम यानी कि पेन। ये शब्द सही लिखे या बोले जाने पर अर्थपूर्ण होते हैं, लेकिन गलत उच्चारण या गलत लेखन इन्हें निरर्थक बना देता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए पाठ के एक एक शब्द जानिए और बोलिए। इस पाठ में हम लोग को क्या कहा है? कुछ चित्र दिए और उस चित्र के नाम दिए हिंदी में। तो हम लोग को उसको जो नाम है उसको हम लोग मातृभाषा में यानी कि मराठी में भी देखेंगे उस शब्द को क्या कहते हैं। चलो अब हम देखेंगे पहला चित्र कौन सा है? क्या है? अमृत। अमृत ये हिंदी वाला नाम है। तो अब अमृत को मराठी में क्या कहते हैं? अमृत को मराठी में पेरू कहते हैं। अब हम अगला चित्र देखेंगे, कौन सा है? गुब्बारा। गुब्बारा यानी मराठी में उसको क्या कहते हैं? फुगा। अब हम लोग का अगला चित्र कौन सा है? कौन सा है? घर। घर यानी मराठी में उसको क्या कहते हैं? घर को घर भी कहते हैं और निवास, निवास भी कहते हैं। अब अगला चित्र कौन सा है? बस्ता। बस्ता यानी उसको मराठी में क्या कहते हैं? दफ्तर। क्या कहते हैं? दफ्तर। अब हम लोग का अगला चित्र कौन सा है? बेला। बेला को मराठी में क्या कहते हैं? मोगरा। मतलब वो मातृभाषा में बोलते हैं हम लोग। अब हम लोग का अगला चित्र कौन सा है? पानी।
तो मराठी में भी उसको पानी कहते हैं, लेकिन जो पानी है हिंदी और मराठी में, उस जो न में क्या है, अलग अलग फ़र्क है। हिंदी में हम लोग न देखो कौन सा इस्तेमाल करते हैं, नल का जो रहता है। और मराठी में अगर पानी शब्द लिखना है तो उसको लास्ट में न कौन सा आएगा, जो बाँध का रहता है वो न आएगा। अब हम लोग का अगला अगला चित्र कौन सा है? गुड़िया। गुड़िया को मराठी में क्या कहते हैं? बाउली। क्या? बाउली। गुड़िया यानी कि बाउली। अब हम अगला चित्र देखेंगे, कौन सा है? हवाई जहाज। हवाई जहाज सबको पता ही है। हवाई जहाज को मराठी में क्या कहते हैं? विमान। क्या कहते हैं? विमान। अब अगला कौन सा है? कलम। हम लोग सब कलम से लिखते हैं ना कॉपी में, तो कलम को मराठी में क्या कहते हैं? पेन। क्या? पेन। अब अगला चित्र कौन सा है? उड़न तश्तरी। उड़न तश्तरी को मराठी में क्या कहते हैं? उड़ती तपकड़ी। क्या? उड़ती तपकड़ी। अब हम अब हम अगला चित्र देखेंगे, कौन सा है? मूछ। सबको पता है ना मूछ, आदमी लोग की मूछ रहती है, तो मूछ को मराठी में क्या कहते हैं? मिशी। क्या? मिशी। अब हम अगला चित्र देखेंगे। अगले चित्र में कौन सा है? क्या है? विद्यालय। विद्यालय यानी मराठी में उसको क्या कहते हैं? शाळा। क्या कहते हैं? शाळा। और हम लोग सब विद्यालय में जाते हैं। विद्यालय में हम लोग क्यों जाते हैं? पढ़ने के लिए जाते हैं ना। शाबाश। अब हम लोग का अगला चित्र कौन सा है? तिल चट्टा। क्या है? तिल चट्टा को मराठी में क्या कहते हैं? जुरळ। क्या? जुरळ, यानी कि कॉकरोच है ना वो, उसको अंग्रेजी में कॉकरोच कहते हैं। अब हम देखेंगे इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? एक कुत्ता है और उसमें क्या दिखा है? यह कुत्ता है। मतलब जैसे हम लोग अंग्रेजी में क्या कहते हैं? दिस इज डॉग, यानी कि यह, यह मतलब हम लोग को कब इस्तेमाल करते हैं? यह जब हम लोग को अगर पास की चीज़ दिखाना रहता है तो हम लोग यह का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आया? और हम लोग का आखिरी कौन सा है? क्या है दिखाई दे रहा है? पुस्तक।
क्या दिखा है? वह पुस्तक है। अगर वह का इस्तेमाल हम लोग कब करते हैं? अगर हम लोग की दूर, अगर हम लोग को दूर की चीज़ दिखाना है तो हम लोग वह का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं ना दैट इज़ अ बुक मतलब दिस और दैट का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। वैसे इसमें भी यह और वह का इस्तेमाल किए है। तो बच्चों, आपको समझ में आया? इस पार्ट में हम लोग को क्या कहा है? मतलब हिंदी में भी कुछ शब्द दिए उसको मातृभाषा में यानी मराठी में क्या कहते हैं, वो भी हम लोगों ने इस पार्ट में पढ़ा है। तो बच्चों, आपको सबको समझ में आया? शाबाश।